हेलो फ्रेंट्स वागत है आपका आपके अपने चैनल हसी स्टरी गाइड में आज एस वीडियो में हम बात करने वाले है कि लॉस टाइम इंजूरी यानि की LTI और लॉस टाइम एक्सिड़न यानि की LTI में क्या डिफ्रेंस होता है उसके बार में तो चलिए फिर वीडियो को स्टाइट करते हैं तो सबसे पहले जानते है कि लॉस टाइम इंजूरी यानि की LTI का मतलब क्या होता है उसके बार में यानि कि उस काम के लिए जो है वो उसको जो है डिले हो सकता है या फिर वो जो है अप्सेन्टीजम जो है उसका वहाँ पर हो सकता है तो उसे Lost Time Injury कहा जाता है छहले अब बात करते है Lost Time Accident के बारे में यानि की LTA के बारे में तो lost time जो accident है वो ऐसा accident है कि जहांपर employee को जो है काम करते वक जो है ये ऐसा हासा होता है कि जिसकी वज़े से employee जो है वहाँ पर जो उसका काम का जो space है वहाँ पर जो है उस workplace में जो है वो जान नहीं पाता है absent रहता है और वो भी minimum एक full day तक यानि कि पुरा दिन जो है वो उस काम को नहीं कर पाता है वो वहाँ पर absent रहता है तो यहाँ पर जो है आपको इस दोनों definition की मदद से जो है completely understanding हो गई होगी कि lost time injury और lost time accident का मतलब क्या होता है lost time injury यानि कि persons को जो है काम करते वक जो है कुछ यहाँ पर injury होती है कि जिसकी वज़े से जो है उसका जो regular काम है वो काम करने के लिए जो है कुछ delay हो जाता है या फिर वो जो है वो वहाँ पर normal जो उसकी work activity है वो वहाँ पर नहीं कर पाता है और lost time accident में हम नहीं यहाँ पर देखा है कि काम करते वक ऐसा accident होता है कि जिसकी वज़े से जो है employee जो है उसका regular का जो काम है वो नहीं कर पाता है वो वहाँ पर full day जो है वो upset रहता है उस injury के का तू से lost time accident कहा जाता है तो दोस्तों आशकरता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कि lost time injury और lost time accident यानि कि क्या होता है उसके बार में तो बस आज के लिए इतना ही मुझता है ने टोपिक के साथ मैं तब तक लिए टेक क्या बाई